तीन बजे तक का Advance Booking Report actually मैं दे नहीं पाया था, लेकिन पाँच बजे तक का Advance Booking Report आया है नाइन्थ डे का। बाय द वे मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जो नाइन्थ डे रहता है ना, एडवांस बुकिंग से ज़्यादा वॉकिंग ऑडियंस भी बहुत तगड़ा जाती है रे फिल्मों को, क्योंकि टिकट मिलना वगैरह मुश्किल नहीं रहता है बाद में, तो एडवांस बुकिंग ज़्यादा मैटर नहीं करता है। आप बोलोगे कि यार एडवांस बुकिंग ज़्यादा क्यों नहीं होता है, मतलब नाइन्थ टेंथ डे का कोई देता नहीं है रिपोर्ट। ये दो मूवीज़ का एक्चुअली मैं तो कहूँगा कि लक अच्छा है बोलो या फिर पब्लिक ने प्यार किया है बोलो कि इसका नाइन्थ डे का एडवांस बुकिंग लोग सर्च कर रहे, वरना कितनी भी बड़ी मूवी हो चार पाँच दिन वो एडवांस बुकिंग का वो एक क्या बोलते हैं हाइप रहता है, बाद में कोई देखता भी नहीं, जो भी रहता है वॉकिंग ऑडियंस होता है। तो एट प्रेजेंट अगर बात करें नाइन्थ डे का Advance Booking Report Gadar 2 का, तो 2.1 करोड़ को क्रॉस किया गया है, साढ़े पाँच बजे तक का रिपोर्ट है। और अगर OMG 2 की बात करूँ तो 1.02 करोड़ को उसने क्रॉस किया है। सो, दोनों का सो-सो है। एडवांस बुकिंग मैं पहले भी बोला हूँ, आप स्क्रीन्स भी अवेलेबल है और अब ऐसा नहीं होने वाला। और हाँ, Gadar 2 को फ़ायदा कौन सा हो रहा है पता है? मल्टीप्लेक्सेस से ज़्यादा हो रहा है सिंगल स्क्रीन का, और सिंगल स्क्रीन का जो एडवांस बुकिंग में काउंट होता ही नहीं है, जो भी आता है वो ओवरऑल मतलब डायरेक्ट वॉकिंग ऑडियंस का ही ताकत है। तो Gadar 2 का एडवांस बुकिंग सुबह पाँच बजे क्या होता है इवन OMG 2 का, उस पर डिपेंड करेगा। अब ऐसा बोला जा रहा है कि 19 से लेके 20 करोड़ फ्राइडे हुआ है, तो 22 करोड़ तो होना ही चाहिए Gadar 2 का। और अगर बात करें OMG 2 का, 4 करोड़ के आसपास अगर आपका ये होता है फ्राइडे, जो कि अभी बोला जा रहा है, तो 6 से 7 करोड़ का सैटरडे होगा। जा देखो प्रैक्टिकल बात करो, बेवजह का ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के कोई फ़ायदा है नहीं। ओके, तो OMG 2 के आप 89 में 6 से 7 करोड़ ऐड कर लो, 95 से लेके न-, अ, 6 से 7 बोला ना मैं, या 95 से लेके 96 करोड़ 9 डेज में हो जाएगा। हाँ, आप चाहते हो कि भारत में 100 करोड़ कब होगा, तो उसका संडे को आपको वेट करना पड़ेगा, संडे को होगा। अब बात करते हैं गदर की। गदर की बात करो तो देखो भाई, अगर 22 करोड़ आ जाते हैं तो 325 करोड़ नेट Collection इसका 9 डेज में होगा, which is excellent, बहुत बेहतरीन है ये। संडे को मुझे लगता है कि ये 25 प्लस जाएगी, यानी कि 350 करोड़ नेट Collection के ऊपर जाएगी। ऑफिशियल अपडेट है, शेयर करो।